जय सिया राम, मैं हूं आचार्य संदीप, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल भागवत गंगा पर। आज क्षत्रिय वंशावली के बारे में हम लोग बात करेंगे। जो आज क्षत्रिय जो जिसके बारे में बात करने वाला हूं वो उन राजपूतों को बड़गुजर राजपूत कहा कहा, कहा जाता है अथवा बड़गुजर क्षत्रिय कहा जाता है, तो उनके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। इससे पहले मैं आपसे बता दूं, यदि आप चैनल पर नए हैं तो तुरंत ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट में अपने विचार ज़रूर लिखें। सूर्यवंशी क्षत्रिय होते हैं बड़गुजर भी, इनका गोत्र वशिष्ठ है, इनका भी प्रवर, यहाँ फिर वही बात आएगी, वशिष्ठ के एक प्रवर होता है लेकिन इन्होंने तीन प्रवर लिखा है, वशिष्ठ, अत्रि और सांकृत, सांकृत और अत्रि इन्होंने दो बढ़ाए हैं और सभी वशिष्ठ गोत्रों के बारे में इन्होंने ऐसा लिखा है। क्यों लिखा है ये इनका मत है। यजुर्वेद आपका वेद होगा, शाखा वाजसनेय होगी, पारस्कर गृह सूत्र आपका गृह सूत्र होगा, यानी कि पारस्कर गृह सूत्र के अनुसार आप अपना यज्ञोपवीत, मुंडन यानी कि संस्कार जितने भी होते हैं वो पारस्कर गृह सूत्र के अनुसार कर सकते हैं। कुलदेवी आपकी कालिका माता हैं, धर्म आपका शाक्त है, यानी आप शक्ति की आराधना करते रहें। और साथ ही साथ आपके इष्ट जो हैं, आपके कुल के इष्ट जो हैं वो श्री रामचंद्र जी हैं, तो रामचंद्र जी का भी आप आराधन पूजन करते रहें समय समय पर। और विशेषतः विजयदशमी के दिन आपके यहाँ जो शस्त्र पूजा होती है वो अवश्य करें, क्योंकि वो हर एक क्षत्रिय के यहाँ होना चाहिए। बड़गुजर क्षत्रिय ये जो हैं महाराज श्री रामचंद्र जी के कनिष्ठ पुत्र श्री लव जी महाराज के वंशज कहे जाते हैं। और इनकी राजपूताने में बड़गुजरों की कोई शाखा नहीं है। इनके बड़े बड़े इलाके डुढ़ाड़े में, जयपुर, अम्बेर, माचेड़ी, डुढ़ाड़ में शामिल थे। और माचेड़ी के राज्य में राजौर की पहाड़ी की जो किला उनकी राजधानी थी। राजगढ़, अलवर भी इनके इलाके थे। बाद में कछवाहों से युद्ध हुआ तो वो इलाके इनके छूट गए थे, चले गए थे। इस वंश के एक सामूहिक दल ने गंगा किनारे जाकर जो है एक अनूप शहर बसाया था और उसी में रहने लगे थे। वर्तमान समय में इस वंश की कोई बहुत बड़ी रियासत नहीं है और ये हिंदुस्तान में प्रायः राजपूताना, संयुक्त प्रांत और बिहार इत्यादि में पाए जाते हैं। अलग अलग स्थानों पर अब तो बसने लगे हैं, अब, अब बसने की कोई संज्ञा नहीं है। जहाँ जिसको उचित लगता है वो उस स्थान पर बस जाता है। ब्याह इत्यादि में ये लोग भी अपना समकक्ष अपने समकक्ष में क्षत्रियों में करना चाहिए इनको भी, और सगोत्री ना हो और बाकी समकक्ष हो तो चलेगा, ऐसे में विवाह आप कर सकते हैं। तो ये रही बड़गुजर क्षत्रियों के बारे में, बड़गुजर राजपूतों के बारे में जानकारी। आशा करूंगा आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी। मिलेंगे फिर किसी वीडियो में, तब तक के लिए सादर जय सिया राम।